हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो सबसे पहले अपने मोबाइल पर पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं।
यूपी से आ रही बड़ी खबर आपको बता दें, यूपी में अवैध संबंधों ने एक बार फिर रिश्तों के भरोसे का किया कत्ल। पति की हत्या के बाद दहाड़े मार मार कर रो रही पत्नी का सच सामने आया तो लोगों के होश उड़ गए। पुलिस ने पति की हत्या का राज खोला तो पत्नी ने पति के ममेरे भाई के साथ मिलकर पति की बेदर्दी से गला काटकर हत्या की थी। दरअसल पति के ममेरे भाई के साथ पत्नी को हो गया था प्यार और दोनों के बीच बन गए थे अवैध संबंध। अपने अवैध संबंधों के लिए पत्नी ने पति की कुर्बानी ले ली। मिल रही जानकारी के मुताबिक यूपी के गाजियाबाद के मोदीनगर थाना क्षेत्र के मानकी गांव में किराए पर ट्रैक्टर चलाने वाले हारून की अट्ठाईस अक्टूबर की रात गला काटकर बेदर्दी से हत्या कर दी गई थी। सुबह उसकी लाश गांव के बाहर पड़ी मिली थी। पति की हत्या के बाद पत्नी नरगिस दहाड़े मारकर रो रही थी। बार बार वो बेसुध हुई जा रही थी। पत्नी नरगिस को रोता बिलखता देख हर किसी को उस पर दया आ रही थी। हत्या की सूचना पर पहुंची पुलिस ने हत्यारे की तलाश शुरू की तो पुलिस के सामने आया चौंका देने वाला खुलासा। कल तक जिस नरगिस को देखकर लोगों को उस पर दया आ रही थी, असल में वो नरगिस का बिछाया हुआ जाल था। लेकिन पुलिस के सामने नरगिस का ड्रामा नहीं चला। पुलिस ने नरगिस और हारून के ममेरे भाई आस मोहम्मद को गिरफ्तार कर पूछताछ की तो सारा सच सामने आ गया। पुलिस को नरगिस ने बताया कि उसका निकाह हारून से करीब ग्यारह साल पहले हुआ था। आस मोहम्मद हारून का ममेरा भाई था जो अक्सर घर आता जाता रहता था। हारून को शराब पीने की बुरी लत लग गई थी। नशे में अक्सर वो नरगिस को पीटता था। पति की पिटाई से तंग नरगिस को आस मोहम्मद से हमदर्दी मिली तो नरगिस आस मोहम्मद से प्यार कर बैठी। पति हारून जब काम पर जाता तो आस मोहम्मद घर आ जाता। इसी तरह से दोनों के बीच अवैध संबंध बन गए और दोनों एक दूसरे से बेपनाह प्यार करने लगे। कुछ दिनों पहले नरगिस ने आस मोहम्मद को बताया कि हारून नशे की हालत में उसे बुरी तरह से पीटता है और अब वो ये बर्दाश्त नहीं कर सकती। लिहाजा आस मोहम्मद ने हारून को रास्ते से हटाने की प्लानिंग बनाई। सत्ताईस अक्टूबर की शाम करीब सात बजे आस मोहम्मद हारून के घर आया और किसी जरूरी काम का बहाना बना हारून को अपने साथ अपने घर ले गया। पीछे पीछे नरगिस भी वहां आ गई। उसके बाद दोनों ने हारून को पकड़कर जमीन पर गिरा दिया। इसके बाद नरगिस ने छुरे से हारून का गला काट दिया। हारून की वहीं तड़प तड़प कर मौत हो गई। इसके बाद आस मोहम्मद ने इसके बाद आस मोहम्मद ने हारून के शव को ई रिक्शे में डालकर गांव के बाहर फेंक दिया। हत्या का खुलासा होने के बाद हारून के घर वालों को यकीन ही नहीं हो रहा कि सीधी साधी दिखने वाली उनकी बहू उनके बेटे को इतनी बेदर्दी से मौत की घाट उतार सकती है। Bureau report, Ghaziabad, U news U P.